खुल गया खुल गया खुल गया। इग्नू के स्टडी सेंटर खुल गया, इग्नू के रीजनल सेंटर खुल चुका है। जी हाँ दोस्तों, आप भी काफ़ी बेसब्री से इंतज़ार कर रहे थे कि आखिरकार इग्नू कब अपने क्लासेस को खोलेगी, कब हम सभी क्लासेस करने जाएंगे। यदि आप भी इस चीज़ को काफ़ी ज़्यादा दिनों से इंतज़ार कर रहे थे तो आप सभी के इंतज़ार की घड़ियाँ हो चुकी है ख़त्म, क्योंकि इग्नू ने जारी कर दिया गया ऑफिशियली तौर पर लेटर, जिसमें यह बताया गया है कि क्लासेस इस प्रकार से स्टार्ट होंगे। जी हाँ दोस्तों, आप सभी के बीच में आ चुके हैं इग्नू खोलने के लिए तिथि जारी कर दिया गया। दोस्तों पूरी खबर दिखाएंगे, पूरी अपडेट दिखाएंगे, जबरदस्त तरीके से आपको बताएंगे। दोस्तों पूरी अपडेट देखने के लिए आप वीडियो के साथ जरूर बने रहिएगा। यूजीसी के तरफ से आ चुका है दोस्तों गाइडलाइन सभी स्कूल कॉलेज को खोलने को लेकर। यूजी पीजी के पर विद्यार्थी काफ़ी ज़्यादा खुशखबरी है। यूजी पीजी विद्यार्थियों काफ़ी ज़्यादा उतावले हो रहे हैं इस वीडियो को देखने के लिए। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर जरूर करिएगा। तो चलिए दोस्तों बिना देरी के स्टार्ट करते हैं और आपको बताते हैं। दोस्तों यहाँ पर आप सभी देख पा रहे हैं विश्वविद्यालय अनुदान आयोग यूजीसी ने हाल ही में सभी संबद्ध कॉलेज और विश्वविद्यालय के लिए कक्षाएं फिर से शुरू करने के बारे में अपनी आधिकारिक वेबसाइट पर एक नोटिस जारी किया है। नोटिस के अनुसार विषम सेमेस्टर की कक्षाएं 18 नवंबर से शुरू होने की संभावना है। जी हाँ दोस्तों, आप सभी के जो कक्षाएं हैं वो 18 नवंबर से शुरू हो जाएगी। दोस्तों अब आप सभी के पास इंतज़ार की घड़ियां हो चुकी है दोस्तों ख़त्म। ये एक बहुत ही ज़बरदस्त और आप सभी के लिए बहुत ही लाभदायक खुशखबरी है। आयोग ने पहले भी सभी संबद्ध विश्वविद्यालय को सूचित किया था कि शैक्षणिक सत्र 2020 से 21 के लिए सभी छात्रों के लिए कक्षाएं नवंबर नवंबर में शुरू होने की संभावना है। संस्थानों को इस सत्र के लिए 31 अक्टूबर तक प्रवेश प्रक्रिया भी पूरी करनी है। इसके अलावा दोस्तों यह भी बात लिखी गई है कि यूजी यूजीसी द्वारा यह निर्देश दिया गया है कि 30 अक्टूबर तक प्रवेश प्रक्रिया एडमिशन प्रोसेस पूरी होने पर सभी विश्वविद्यालय नवम एक नवंबर से अपनी कक्षाएं शुरू कर देंगे कर दे। यदि प्रवेश प्रक्रिया में देरी होती है तो कॉलेज 18 नवंबर से कक्षाएं शुरू कर सकते हैं। यूजीसी द्वारा जारी नोटिस के अनुसार चल रही कोविड नाइन्टीन महामारी के कारण शैक्षणिक अनुसार के लिए विश्वविद्यालय को एक सप्ताह में छः दिन के दिनों के लिए कक्षाएं आयोजित करनी पड़ सकती है। तो यहाँ पर दोस्तों आप सभी का जो कक्षाएं हैं वो पूरे के पूरे एक सप्ताह में छः का छः दिन पूरा कक्षाएं होंगी।
यानी कि 18 नवंबर से दोस्तों आप सभी के स्टडी सेंटर को बिल्कुल भी खोल दिया जाएगा और जो भी समय सीमा थे सभी विद्यार्थियों को उसी समय सीमा पर आप सभी अपने अपने क्लासेस को कर सकते हैं। यह यूजीसी के तरफ से गाइडलाइन जारी किया गया। यूजीसी से संबद्ध संबद्ध सभी विश्वविद्यालय के लिए कक्षाएं 18 नवंबर तक शुरू होने की संभावना है, लेकिन चल रहे कोविड नाइन्टीन के कक्षा कारण कक्षाएं इस सेमेस्टर के लिए मिश्रित मोड में आयोजित की जाएगी। इसके अलावा दोस्तों यहाँ पर यह भी लिखा गया है, विश्वविद्यालय को विश्वविद्यालय को छात्रों या शिक्षकों की सुविधा के अनुसार ऑनलाइन या ऑफलाइन मोड यानी ऑफलाइन मोड में कक्षाएं संचालित करने की स्वतंत्रता स्वतंत्रता होगी। प्रवेश रद्द होने की स्थिति में विश्वविद्यालय को पूरी फीस वापस करनी होगी। यहाँ पर आप सभी देख पा रहे हैं दोस्तों, प्रवेश अगर किसी कारणवश रद्द हो जाते हैं तो आप सभी के लिए जो फीस होंगे वो पूरा का पूरा वापस किए जाएंगे और मिश्रित मोड में आप सभी के क्लास लिए जाएंगे या ऑनलाइन मोड में या ऑफलाइन मोड में, या ऐसे हो सकते हैं दोस्तों तीन दिन ऑनलाइन मोड में रखा जाएगा और तीन दिन ऑफलाइन मोड में रखा जाएगा। यह भी हो सकता है कि, कि मिश्रित मोड में भी कहा गया है। तो आप नीचे कमेंट लिखिए दोस्तों, आप अगर कक्षाएं करना पसंद करेंगे तो किस प्रकार से ऑनलाइन कक्षाएं या ऑफलाइन कक्षाएं, आप स्टडी सेंटर पर जाकर कक्षाएं करना चाहेंगे या घर बैठे ही कक्षाएं करना चाहेंगे, आपके हिसाब से क्या होना चाहिए नीचे कमेंट करके आप अपने विचार हमारे साथ जरूर शेयर करिएगा। आपका एक कमेंट दोस्तों हमारे लिए बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं, आगे क्या खबर लिखेंगे पूरी अपडेट दिखाएंगे। यूजीसी ने ये भी निर्देश दिया कि सभी सभी संबद्ध कॉलेजों में मेरिट आधारित दाखिले 31 अक्टूबर तक पूरे होने चाहिए, ताकि छात्रों के साथ साथ संकाय के लिए भी लिए भी शैक्षणिक वर्ष का कोई नुकसान ना हो। कोविड नाइन्टीन महामारी के कारण देश भर के विश्वविद्यालय और कॉलेज कॉलेज मार्च से बंद हो गए हैं। आप सभी को पता है दोस्तों, मार्च से लेकर यहाँ पर अक्टूबर तक पूरा का पूरा लॉकडाउन के कारण पूरा सभी के कक्षाएं यहाँ पर रद्द करके पूरा का पूरा क्लोज कर दिए गए। लेकिन 18 नवंबर से सभी विश्वविद्यालय को खोलने के लिए ये संकल्प, दृढ़ संकल्प लिया जा रहा है। संक्रमण के जोखिम को कम करने के लिए ऑनलाइन कक्षाएं, ऑनलाइन क्लासेस और ऑफलाइन कक्षाएं परीक्षाएं आयोजित की जा रही है। यहाँ पर बता दें दोस्तों, ऑनलाइन क्लासेस और ऑनलाइन परीक्षाएं भी आयोजित की जा रही है। तो यहाँ पर दोस्तों आप सभी देखें कि किस प्रकार से विद्यार्थियों के लिए यहाँ पर नए नए कदम और नए नए अपडेटेड दो, दोस्तों यूजीसी के तरफ से ला रहे हैं। दोस्तों यहाँ पर हम आपको बता दें कि यूजीसी के तरफ से यह गाइडलाइन सिर्फ इग्नू में ही फ्लो नहीं होगा, बल्कि जितने भी यूनिवर्सिटी है, कोलकाता यूनिवर्सिटी है, दिल्ली यूनिवर्सिटी हो, बेंगलोर यूनिवर्सिटी हो, महाराष्ट्र यूनिवर्सिटी हो, झार झारखंड में जितने यूनिवर्सिटी, पटना यूनिवर्सिटी हो, या किसी भी प्रकार का कोई भी यूनिवर्सिटी यानी कि यूजी पीजी में सभी विद्यार्थी, जितने भी विद्यार्थी पढ़ रहे हैं उन सभी पर यह नियम, ये कानून लागू होगा, क्योंकि यूजीसी के ऑफिशियली वेबसाइट पर यह नोटिस जारी कर दिया गया। अगर आप यूजीसी के ऑफिशियली वेबसाइट में आना चाहेंगे तो आप आके आसानी से दोस्तों देख सकते हैं, यहाँ पर यूजीसी के तरफ से ऑफिशियली तौर पर नोटिस जारी कर दिया गया। इसके अलावा भी दोस्तों आपको बता दें, इसके अलावा भी दोस्तों आप सभी के लिए यह एक बहुत ही राहत भरी खबर होंगे कि अब आप सभी पहले जैसा जो है दोस्तों यहाँ पर आ सकते हैं स्टडी सेंटर पर। लेकिन दोस्तों इस बात को भी खास ध्यान रखिएगा इग्नू वाले कैंडिडेट, अगर आप मास्क लेकर लगा कर अगर नहीं जाने जाएंगे, ग्लव्स पहन के अगर आप नहीं जाएंगे तो आपको क्लासेस में इंटर करने की अनुमति नहीं दी जाएगी। आपके हाथों में, आपके पैकेट में 50 एम एल का सैनिटाइज़र आपके पास मौजूद होना चाहिए और आप सभी को मास्क लगा हुआ होना चाहिए, तभी जाके आप क्लास के इंटर क्लास के अंदर आपको घुसने के लिए परमिट दिया जाएगा, अदरवाइज आपको क्लास से बाहर निकाला जा सकता है। इसीलिए जब भी क्लास करने जाइएगा तो इन सभी बातों का ज़रूर से ज़रूर ध्यान रखिएगा। लेकिन दोस्तों आप नीचे कमेंट लिखिए कि क्लास जो शुरू होने वाली है इससे कितने लोगों को खुशखबरी है, क्या आप खुश हैं या नहीं हैं। आपके हिसाब से क्लासेस को 18 नवंबर से खोलना चाहिए या जब तक कोरोना वायरस की कोई दवा नहीं आ जाए तब तक इसी प्रकार से बंद रखा जाना चाहिए। आपके हिसाब से क्या होना चाहिए दोस्तों, अपने विचार हमारे साथ जरूर शेयर करिएगा। आपका एक कमेंट हमारे लिए बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण होते हैं। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करें, बेल के आइकन को हिट करें और जुड़ जाए आने वाला हर प्रकार का वीडियो देखने के लिए। मिलते हैं दोस्तों कोई नई वीडियो के साथ, नई जानकारी के साथ। आशा करते हैं यह वीडियो भी आप सभी के लिए काफ़ी ज़्यादा लाभदायक हुआ होगा। दोस्तों यह आज का न्यूज़ है, ध्यान रखिएगा। यह अभी अभी जस्ट तुरंत 9 अक्टूबर आज है और अभी अभी जस्ट दस बजकर नौ मिनट पर ही यह लिंक जो है जारी किया गया था सभी का क्लासेस स्टार्ट करने को लेकर। मिलते हैं दोस्तों नई अपडेट के साथ, नई जानकारी के साथ। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।